नमस्कार साथियों स्वागते आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टार्ट स्टेडी पर तो दोस्तों आज हम राज्थान बीएश्टीसी के लिए 500 इंपोर्टेंट प्रिक्षा में रिपीड होता है और यह सभी प्रिक्ष्ण बीएश्टीसी के एक्जाम में आने लाइक प है तो आपको याद रखना है यह स्टित एतन जोद पूर्जले में ठीक है तो कौन सा वि个 दैलि पुलिष विश्ड़ा ले दे आले अगला सवाल है कि वरड़ रास्तान के पर्ताम मुख्य मंत्री कौन थे तो आपको याद रखना है कि मुक्य मंत्री इरलाल सास्त्री इरल कुमा वर्त के नहतरतों में अग्ला स्वाल है कि जूनागड के पास इस्थित चोतिना कुगा को किस नाम से जाने जाता है तो आपको याद रुखना है यह जाने जाने जाता है अनुप-सागर के नाम से कौनसा गुआ चोतिना कुआ जो किसके पास है जूनागड़ के पास है और भी कानेर नार में श्तित है अगला स्वाल है कि रास्तान में कौनसा जिला अधिक्तम मातरा में इससब गोल पैदा करता है तो आपको याद प्system रिखना है वो जिला है जालोर जिला जालोर जिला है जो सरवादिक मातरा में सब गोल पैदा करता है कौन जालोर अगला स्वाल है कि जल दुर्ग गागरोन इस्तित है तो कहां पर इस्तित है जालावाड में ठीक कौन सा दुर्ग है तो गागरोन दुर्ग जिसे जल दुर्ग भी कहते हैं अगला स्वाल है कि 19 स्थाब्दी का पर्थम इतियासकार कौन था जिसने रास्तान की सामंत वादी विवस्ता के बारे में लिखा तो आपको याद दुखना है वो अतियासकार था कर्णल जैमस्टोड जिसने रास्तान की सामंत वादी विवस्ता के बारे में लिखा था किसने लिखा था कर्णल जैमस्टोड ने अगला स्वाल है कि पुसकर जील के किनारे 52 घाट बने हुए है जिनमें सबसे बड़ा गाट गांधी गाट है और इसे किस नाम से जाना जाता है तो आपको याद दुखना है यह जाना जाता है जनाना मैला गाट ठीक है जनाना या मैला गाट के नाम से जाना जाता है अगला स्वाल है कि रास्थान में सबसे आदर मेना अगस्त नियूंतम आदर मेना अप्रेल है बताए रास्थान में मचली निसेद काल कब होता है तो रास्थान में मचली निसेद काल होता है 16 जून से 31 अगस्त ठीक है 16 जून से 31 अगस्त तक कौन सा काल होता है मचली निसेद काल होता है अगला स्वाल है कि बोहरा समाज का उस उर्ष कहां बरता है तो आपको याद रिकना है यह बरता है गलिया कोट में ठीक है अगला स्वाल है कि कच्छी गोडी निर्तिय किस छेत्र में ज्यादा परचली थे तो आपको याद दखना है, यह परचली थे सेखावाटी छेत्र में, ठीक है, कौन सा नर्तिव? कच्छी गोडी नर्तिव अगला स्वाल है, कि मीरा बाई का मंदिर कहां पर इस्ति थे? तो आपको याद दखना है, यह स्थित है, एक वदु दोनों में, ठीक है? तो चितुटगड में भी है और मेरता में भी है किसका मंदिर है? मेरा बाई का मंदिर अगला स्वाल है कि संगीत समराट वर माउंट एवरेश्ट आफ म्यूजिक के उपनाम से जाना जाता है तो कौन जाना जाता है? अला दिया? खाँ, ठीक, अला दिया खाँ है वर्दमान महावیर खुला, विस्विध यदेले है किसका नाम? कोटा खुला, विस्विध यदेले का एकनाम अगला साथ है, कि सिख्थाक्ए अधिकार का अधिनियम, रास्थान में कब लाघू किया गया? तो आपको याद दिखना है यह रास्तान में लागू किया गया था एक अप्रेल 2010 को ठीक है कौन से किस के अधिकार का अधिनियम सिक्सा के अधिकार का अधिनियम अगला स्वाल है कि रास्तान में डबोक एरपोर्ट कहां पर रिस्तित है तो आपको याद उखना है यह अस्तित है उद्यपूर जिले में ठीक है तो कौन सा एरपोर्ट है डबोक एरपोर्ट अगला स्वाल है कि संसेट के दृसे निहारने के लिए परेटक को रास्तान के किस नगर में जाना जाता है जाना चाहिए तो यह जाना जाएए आप माउंट अबू में ठीक है संसेट के दृसे निहारने के लिए परेटक को रास्तान के किस नगर में जाना जाएए तो आपको याद उखना है माउंट अबू में माउंट अबू कहां पर है सिरुई में है अगला स्वाल है कि रास्तान में अस्ताक्सर वाला एक मात्रा बिले किसे माना जाता है तो आपको याद रुखना है यो माना जाता है बेनिसवर अभी ले को ठीक है अगला स्वाल है कि रास्तान का कस्मिर किसे का जाता है तो आपको याद रुखना है रास्तान का कस्मिर का जाता है उदेपूर को अगला सौल है कि जैपूर के किस सासक ने सद बावना यातरा युजित की तो आपको याद रुखना है यो कि दीच स्वाई जैसिंग ने अगला सौल है कि रास्तान की उस रियासत का नाम बताए जिसमें सरुपर्थम संयुत राजे अमेरिका के सप्थी प्रत्थे करण के सदानत के आदार पर नियाए वेश्ता लागू की गई तो आपको याद रुखना है वह रियासत है बीकानेर अगला सौल है कि रास्तान का पहला निर्यात प्रोस्थान ओधिक पार्क कहाँ विक्सित किया गया तो आपको याद रुखना है यह विक्सित किया गया था सितापूर जो कहाँ पर है जैपूर में अगला स्वाल है कि राज़तान के बोगलिक छेतर को किस वर्स राज़तान का नाम दिया गया तो आपको याद रखना है यह दिया गया था 26 जनवरी 1950 को राज़तान नाम दिया गया अगला स्वाल है कि गरासिय जंजाती के लोग रास्तान के किस इलाके में पाई जाते हैं तो आपको याद रखना है यह पाई जाते है आबूरोड जुकापर है शुरुई में कौन सी जंजाती गरासिय जंजाती अगला स्वाल है कि सुस्क वन अनुस जंदान संस्तान कहां पर इस्तित है तो आपको याद रुखना है यह इस्तित है जोद पुर्जले में अगला स्वाल है कि राज्य में भूमियों बावन कर कब समाप्त किया गया तो आपको याद रुखना है यह समाप्त किया गया था इसका तो exact वे उत्तर आप मेरे को पता नहीं है इसलिए आप यह उत्तर comment box में बताए ठीक है तो राज़े में भूमी यह भावन कर कब समाप किया गया यह comment में जरूर बताए ठीक है अगला देखते हैं अगला स्वाल है कि राश्तान से गुजरने वाली राश्त्री राजमारगों की संख्या कितनी है तो आपको याद रुखना है यह संख्या 19 ठीक है राश्त्री राजमारगों की संख्या कितनी है 19 जो राश्तान से गुजरते हैं अगला स्वाल है कि मारवाट सत्यागर दिवस कब मना जाता है तो आपको याद रखना है यह मना जाता है 26 जुलाई 1952 को ठीक है कौनसा दिवस? मारवाट सत्यागर दिवस अगला स्वाल है कि राश्ट्री और अनुसंदान के अंदर कहाँ पर रस्तित है तो आपको याद रखना है यह स्तित जोड बीज जो कहाँ पर है वीकानेर में अगला स्वाल है कि राश्टान में पंचायद समीती का परदान अपना स्तिवा किसे देता है तो आपको याद रखना है यह देता है जिला परमुग को ठीक है? अगला स्वाल है कि मानिके लाल वर्मा आदिम जाती सोध संसान अगला स्वाल है कि 2011 की जंगना के नुसार राश्टान की जनसंग्या कितनी है तो आपको याद रखना है राश्टान की जनसंग्या है 6.86 करोड है ठीक है लगबग 6.86 करोड है जिसमें 85 करोड है जैसे कि 6.86 करोड के जो भी करीब आएगा वो इसका उतर हो जाएगा तो कितनी जनसंग्या है 6.86 करोड या 6.86 करोड जो भी एंसर हो ठीक है जो राश्टान की जनसंग्या है अगला स्वाल है कि पसु पक्सियों को मैतो देने वाली स्कूल ओफ पैंटिंग का नाम है तो आपको याद रखना है उसका नाम है गुंदी सेली ठीक है अगला स्वाल है कि गुमर निर्थे किस तिवार पर किया जाता है तो आपको याद रखना है यह किया जाता है गणगोर तिवार पर ठीक है गणगोर तिवार पर कौनसर निर्थे किया जाता है तो आपको याद रुकना है गूमर निर्टे किया जाता है अगला स्वाल है कि गरीबी अटाओ का नारा सुर पर्थम किस ने दिया तो आपको याद रुकना है या दिया था इंदरा गांदी ने ठीक है इंदरा गांदी नारा दिया था क्या गरीबी अटाओ अगला स्वाल है कि बैंक आफ राजस्थान का विले किस बैंक में किया गया तो आपको याद रखना है यह किया गया था आई सी आई आई सी आई सी आई बैंक में किया गया था अगला स्वाल है कि आदिवासी सब्वेता में लोकाई का आशे हैं तो लोकाई का आशे क्या है? मिर्तियो बोज अगला स्वाल है कि किस वरक्स को थार का कल्प वरक्स का जाता है तो आपको याद रखना है थार का कल्प वरक्स का जाता है खेजडी को अगला स्वाल है कि पीवना प्रजाती है तो आपको याद रखना है पीवना प्रजाती है सापकी अगला स्वाल है कि कि सभी लेक ने मारना कुमबा के लेखन पर प्रकास डाला तो आपको याद रखना है यह डाला था कुम्बलगट सिला लेक ने मारना कुम्बा के लेखन पर प्रिकास डाला था अगला स्वाल है कि धर्ती दोरारी गीत के रचेता कौन थे तो आपको याद रुखना है यह रचेता थे कनेलाल सेठिया जुनोंने गीत लिखाता गया डर्ती दोरारी यह रचना गीती अगला स्वाल है कि कूच मादी आकर गरंत के लेकक है तो आपको याद दिखना है यह लेकक है रामेश्वर दयाल स्रीमाली जो कूच मादी आकर गरंत के लेकक है अगला स्वाल है कि चीनी आत्री अवेंच सांग ने बीन माल को क्या नाम दिया तो आपको याद रखना है बीन माल को नाम दिया पोलो मिलो अगला स्वाल है कि 809 में इस्वी में मराठा सर्दारों दोरा किस जील का पुनर दोर करवाया गया तो आपको याद रिखना है यह करवाए गया था पुसकर जील का ठीक है और कब कराए गया अठार सो नौ में और किसके दोवारा तो मराठ वसरदारों के दोवारा अगला स्वाल है कि रास्तान का लोक वाध्य है तो आपको याद रखना है लोक वाध्य है उप्युक्त सभी मोरचंग, नगाड़ा, नोबत यतीन ही है जो रास्तान का लोक वाध्य है अगला स्वाल है कि कवी चंदवर्दाई की रिचना का नाम है तो आपको याद रिखना है रिचना का नाम है पुर्चवी राज रासो अगला स्वाल है कि एक खेल जिसमें दो दल होते हैं एक दल के खिलाडी किसी पेड का सहारा लेकर गोडी बनते हैं तता दूसरी दिल के खिलाडी उन पर चड़ने का प्रयास करते हैं और इस खेल का नाम है तो क्या नाम है उत्तर बिखा मारी बारी उत्तर बिखा मारी बारी इस खेल का नाम है अगला स्वाल है कि किस किले के लिए का गया है कि अन्य सब किले नंगे है जब कि यह बक्तर बंद हैं तो आपको याद रखना है यह का गया रंधंबोर के लिए अगला स्वाल है कि 84 कंभो की छत्री कहां पर इस्तित है तो आपको याद रखना है यह इस्तित है बुंदी जिले में ठीक है बुंदी जिले में कौन सी छत्री इस्तित है कर जेल के पास ठीक है तो दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करें जरूर बताए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चान को सब्सक्राइब कर लीजिए धन्यवाद